नमस्कार, education 360 degree में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। हम आज के इस वीडियो में जानेंगे भारतीय प्रधानमंत्री के बारे में। चर्चा हम करते हैं भारतीय प्रधानमंत्री की शक्तियों पर, प्रधानमंत्री के कौन-कौन से कार्य हैं और प्रधानमंत्रियों को कौन-कौन सी शक्तियां प्राप्त हैं। देखिए, सबसे पहले प्रधानमंत्री को मंत्रिपरिषद के संबंध में कुछ कार्य और शक्तियां प्राप्त हैं। सबसे पहले हम मंत्रिपरिषद के संबंध में प्रधानमंत्री के कार्य व शक्तियों की चर्चा करेंगे। देखिए, प्रधानमंत्री की सिफारिश पर राष्ट्रपति के द्वारा मंत्रियों की नियुक्ति की जाती है। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया है कि भारतीय संसदीय व्यवस्था के अंदर पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ सिस्टम में हम लोग क्या करते हैं कि लोकसभा में जो बहुमत प्राप्त दल होता है, हम बहुमत प्राप्त दल के सभी जीते हुए लोग अपने में से किसी भी एक व्यक्ति को अपना नेता चुनते हैं और वो लीडर आगे चलकर प्रधानमंत्री के पद पर नियुक्त किया जाता है। और संघ की कार्यपालिका से संबंधित कार्य करने के लिए प्रधानमंत्री अपनी मदद करने के लिए, संघ की कार्यपालिका के सभी कार्यों को करने के लिए अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है। लेकिन ये नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा जरूर की जाती है, बट इसमें प्रधानमंत्री की जो सिफारिश है, प्रधानमंत्री की जो मर्जी है, वो सबसे ज़्यादा काम करती है। राष्ट्रपति अपनी इच्छा से, अपनी मर्जी से, अपने आप अन्य मंत्रियों की नियुक्ति नहीं कर सकता है। तो मंत्रिपरिषद के संबंध में सबसे महत्वपूर्ण जो कार्य भारत के प्रधानमंत्री को प्राप्त है वो है प्रधानमंत्री की सिफारिश पर राष्ट्रपति के द्वारा मंत्रियों की नियुक्ति की जाती है। इसके बाद मंत्रिपरिषद के संबंध में दूसरा जो कार्य भारत के प्रधानमंत्री को प्राप्त है वो है कि भारत का प्रधानमंत्री मंत्रियों को विभिन्न मंत्रालय आवंटित करता है और उन्हें फेरबदल करता है। कहने का तात्पर्य यह है कि प्रधानमंत्री अन्य जो मंत्री नियुक्त करता है उनके बीच में विभिन्न प्रकार के जो मंत्रालय हैं उन्हें आवंटित कर सकता है। कहने का अर्थ यह है कि प्रधानमंत्री को यदि ऐसा लगता है कि मिस्टर एक्स स्वास्थ्य मंत्री के तौर पर बहुत अच्छा कार्य कर सकते हैं, उन्हें स्वास्थ्य मंत्रालय की शायद जानकारी बहुत ज़्यादा है, तो ऐसी पोजीशन में प्रधानमंत्री उन्हें स्वास्थ्य मंत्रालय दे सकते हैं। यदि प्रधानमंत्री को ऐसा लगता है कि मिस्टर वाई गृह मंत्रालय को बहुत अच्छे से संभाल सकते हैं, तो प्रधानमंत्री अपने आप, अपने स्वविवेक से उन्हें गृह मंत्रालय आवंटित कर सकता है। साथ ही साथ प्रधानमंत्री को ये पावर भी है, यदि कोई भी मंत्री यदि अपना कार्य सही प्रकार से नहीं संभाल पा रहा है तो उसके मंत्रालय में फेरबदल कर सकता है। यदि किसी मंत्री के कार्य को देखते हुए प्रधानमंत्री नाखुश है या प्रधानमंत्री को ऐसा लगता है कि वो संबंधित मंत्रालय का कार्य बहुत अच्छे से नहीं संभाल पा रहा है, तो ऐसी पोजीशन में उसके मंत्रालय में फेरबदल कर सकता है, उसे पूरी तरह से चेंज कर सकता है। ऐसे भारत के प्रधानमंत्री के पास शक्ति है।
इसके बाद भारतीय प्रधानमंत्री किसी भी मंत्री को त्यागपत्र देने के लिए कह सकता है। प्रधानमंत्री की मर्जी है कि वो मंत्री को ये कहे कि वो त्यागपत्र दे और अपने पद से हटे, अपने मंत्रालय से हटे। साथ ही साथ यदि ऐसा नहीं है तो भारत का प्रधानमंत्री ये राष्ट्रपति को बर्खास्त करने की सलाह दे सकता है कि निम्न जो मंत्री हैं, इस मंत्री को इसके पद से बर्खास्त किया जाए। तो ऐसी पोजीशन में भारत के प्रधानमंत्री की जो कार्य और शक्तियाँ हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। क्यों? क्योंकि प्रधानमंत्री किसी भी मंत्री को त्यागपत्र देने के लिए कह सकता है या त्यागपत्र ना देने के लिए कहे तो सीधे-सीधे राष्ट्रपति को उसे बर्खास्त करने की भी सलाह दे सकता है और राष्ट्रपति ऐसी पोजीशन में उस मंत्री को बर्खास्त कर सकता है। इसके बाद भारत के प्रधानमंत्री का अन्य कार्य क्या है? देखें, वह मंत्रिपरिषद की बैठक की अध्यक्षता करता है। क्योंकि प्रधानमंत्री मंत्रिपरिषद का, सरकार का हेड होता है, ऐसी पोजीशन में प्रधानमंत्री मंत्रिपरिषद की बैठकों की अध्यक्षता करता है, साथ ही साथ उसके निर्णयों को पूरी तरह से प्रभावित भी कर सकता है। कहने का अर्थ यह है कि मंत्रिपरिषद जब किसी भी प्रकार का कोई निर्णय लेती है किसी विषय पर और प्रधानमंत्री को ऐसा लगता है कि उस निर्णय में कुछ कमियाँ हैं, कुछ खामियाँ हैं या उस निर्णय को थोड़ा और ज़्यादा अच्छा बनाया जा सकता है, तो ऐसी पोजीशन में प्रधानमंत्री अपने हिसाब से उस निर्णय में चेंज कर सकता है, अर्थात उस निर्णय को प्रभावित कर सकता है। देखें, इसके अलावा भारत के प्रधानमंत्री को मंत्रिपरिषद के संबंध में कौन सी शक्ति प्राप्त है? वह सभी मंत्रियों की गतिविधियों को नियंत्रित और निर्देशित करता है, साथ ही साथ उनमें समन्वय बनाए रखता है। कहने का अर्थ यह है कि भारत के जो प्रधानमंत्री हैं वो सभी मंत्रियों, उनके सहायता के लिए, संघ की कार्यपालिका से संबंधित सभी कार्यों को करने के लिए सभी मंत्रियों की गतिविधियों को नियंत्रित और निर्देशित करते हैं भारत के प्रधानमंत्री। साथ ही साथ सभी मंत्रालयों के, सभी मंत्रियों के कामों में पूरी तरह से समन्वय बनाए रखने का प्रधानमंत्री पूरी तरह से कार्य करते हैं। और ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। यदि मंत्रियों की गतिविधियों को सही प्रकार से नियंत्रित नहीं किया गया, सही प्रकार से उन्हें निर्देशित नहीं किया गया या उनमें समन्वय नहीं बनाया गया, तो हो सकता है कि कार्य बहुत ज़्यादा अच्छा होने के बावजूद, निर्णय बहुत ज़्यादा अच्छा होने के बावजूद उसमें उस प्रकार के अच्छे पॉजिटिव रिजल्ट्स ना नज़र आएँ। इसके अलावा भारत के प्रधानमंत्री को मंत्रिपरिषद के संबंध में एक अन्य कार्य भी और अन्य शक्ति भी प्राप्त है कि यदि भारत के प्रधानमंत्री अपने पद से त्यागपत्र दे देते हैं तो ऐसी पोजीशन में, ऐसी स्थिति में पूरे मंत्रिमंडल को वो बर्खास्त कर सकता है। यानी कहने का अर्थ यह है कि यदि भारत के प्रधानमंत्री ने अपने पद से अपना त्यागपत्र दे दिया है तो मंत्रिमंडल पूरा का पूरा एक साथ बर्खास्त हो जाता है, क्योंकि वो लोकसभा के प्रति, विधायिका के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होता है। तो ये भारत के प्रधानमंत्री की कार्य और शक्तियाँ थीं जो कि मंत्रिपरिषद से संबंधित हैं। इसके अलावा भारत के प्रधानमंत्री को कुछ अन्य कार्य और शक्तियाँ प्राप्त हैं जो कि राष्ट्रपति के संबंध में हैं। राष्ट्रपति के संबंध में भारत के प्रधानमंत्री को जो कार्य और शक्ति प्राप्त है उसमें सबसे पहले भारतीय संविधान के अनुच्छेद 78 में यह कहा गया है कि भारत का जो प्रधानमंत्री होगा वो राष्ट्रपति और मंत्रिपरिषद के बीच की कड़ी होता है। ये यहाँ बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट कार्य है भारत के प्रधानमंत्री का कि यदि किसी भी प्रकार का कोई निर्णय मंत्रिपरिषद लेती है तो उस निर्णय की जानकारी देने का अधिकार राष्ट्रपति को प्रधानमंत्री का होता है। और यदि राष्ट्रपति किसी भी प्रकार का कोई निर्णय लेता है मंत्रिमंडल के किसी कार्य पर तो उसकी जानकारी मंत्रिपरिषद को देने की जिम्मेदारी प्रधानमंत्री की होती है। यानी कहने का तात्पर्य सीधे-सीधे यह है कि मंत्रिपरिषद के कार्यों में क्या निर्णय लिया गया वो सारी बातें राष्ट्रपति को बताने की जिम्मेदारी प्रधानमंत्री की है। और मंत्री मंत्री परिषद ने जो कार्यों पर डिसीजन लिया उस पर राष्ट्रपति का क्या कहना है, राष्ट्रपति का क्या मूड है, वो सारी बातें बताने का हक प्रधानमंत्री को है कि वो सारी बातें मंत्रिपरिषद को बताए। इस प्रकार भारत का प्रधानमंत्री जो है अनुच्छेद 78 के द्वारा राष्ट्रपति और मंत्रिपरिषद के बीच में एक कड़ी के रूप में काम करता है, एक लिंक के रूप में काम करता है। इसके अलावा देखें, प्रधानमंत्री राष्ट्रपति को विभिन्न अधिकारियों विभिन्न अधिकारियों, अब कौन-कौन से अधिकारी हैं जिनकी नियुक्ति के संबंध में भारत का प्रधानमंत्री राष्ट्रपति को सलाह देता है। तो देखें, भारत का जो प्रधानमंत्री है राष्ट्रपति को विभिन्न अधिकारियों जैसे भारत का महान्यायवादी, भारत का महानियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, साथ ही साथ संघ लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष और संघ लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति। इसके अलावा चुनाव आयुक्त की नियुक्ति, चुनाव अन्य चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति और वित्त आयोग के अध्यक्ष और वित्त आयोग के सदस्यों की नियुक्ति के संबंध में भारत के राष्ट्रपति को प्रधानमंत्री सलाह देता है। कहने का तात्पर्य सीधा-सीधा यह है कि यदि भारत के राष्ट्रपति के द्वारा भारत के महान्यायवादी को या महानियंत्रक लेखा महालेखा परीक्षक को संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष या उसके सदस्यों की नियुक्ति की जाएगी या चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति की जाएगी या वित्त आयोग के अध्यक्ष और उसके सदस्यों की नियुक्ति की जाएगी, तो इन सभी नियुक्तियों में राष्ट्रपति अपने विवेक का इस्तेमाल नहीं करेगा। राष्ट्रपति प्रधानमंत्री से परामर्श करेगा और जैसा प्रधानमंत्री चाहेंगे, जिस व्यक्ति को इस पद पर नियुक्त करना है, इन विभिन्न वर्णित पदों पर नियुक्ति किसी को देनी है, तो प्रधानमंत्री के परामर्श के अनुसार ही राष्ट्रपति इन विभिन्न प्रकार के अधिकारियों की नियुक्ति करता है। तो ये भारत के राष्ट्रपति के संबंध में भारत के प्रधानमंत्री के कार्य एवं शक्तियाँ हैं। इसके अलावा भारत के प्रधानमंत्री को संसद के संबंध में भी कुछ शक्तियाँ प्राप्त हैं, संसद के संदर्भ में भी कुछ शक्तियाँ प्राप्त हैं। आइए अब हम चर्चा कर लेते हैं कि भारत के प्रधानमंत्री को संसद के संबंध में कौन-कौन सी शक्तियाँ प्राप्त हैं। देखिए, संसद के संबंध में सबसे पहली बात भारत के प्रधानमंत्री की जो इम्पोर्टेंट है वो ये है कि प्रधानमंत्री राष्ट्रपति को संसद का सत्र शुरू करने, यहाँ देखिए, राष्ट्रपति को संसद का सत्र शुरू करने साथ ही साथ उस सत्र को खत्म करने के संबंध में परामर्श देता है। कहने का अर्थ यह है कि यदि संसद का सदन शुरू होना है, सत्र शुरू होना है या संसद का सत्र खत्म होना है, तो ऐसी स्थिति में राष्ट्रपति अपने हिसाब से सदन, संसद का जो सदन है उसको सत्र को शुरू करने या खत्म करने के बारे में निर्णय नहीं लेता है, क्योंकि भारत के प्रधानमंत्री ही राष्ट्रपति को परामर्श देते हैं, सलाह देते हैं या गाइड करते हैं कि कब संसद का सत्र शुरू किया जाएगा और कब संसद के सत्र को खत्म किया जाएगा। तो यहाँ संसद के संबंध में भारत के प्रधानमंत्री की शक्तियाँ और कार्य उसे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बना देती हैं राष्ट्रपति की तुलना में, क्योंकि राष्ट्रपति संसद के सत्र को शुरू करने में या ख़त्म करने में अपने आप स्वयं निर्णय नहीं ले सकता है। प्रधानमंत्री जैसा परामर्श देगा वैसा ही यहाँ संसद के सत्र को शुरू करने और संसद के सत्र को ख़त्म करने के मामले में राष्ट्रपति निर्णय प्रधानमंत्री की परामर्श के अनुसार ही लेता है। इसके अलावा देखिए, प्रधानमंत्री किसी भी समय लोकसभा को विघटित करने की सिफारिश राष्ट्रपति से कर सकता है। यदि प्रधानमंत्री को ऐसा लगता है कि लोकसभा का विघटन किया जाना चाहिए, लोकसभा को विघटित किया जाना चाहिए, तो कभी भी किसी भी समय भारत के प्रधानमंत्री राष्ट्रपति से ये सिफारिश कर सकते हैं कि लोकसभा को विघटित कर दिया जाए, लोकसभा का विघटन कर दिया जाए। तो ये भारत के प्रधानमंत्री के कार्य एवं शक्तियाँ हैं संसद के संबंध में। इसके अलावा देखें, भारत के जो प्रधानमंत्री होते हैं वो सरकार की नीतियों की घोषणा करते हैं संसद के अंदर। यदि संसद का सत्र चल रहा है तो प्रधानमंत्री चूंकि सरकार के हेड होते हैं, प्रधानमंत्री सरकार के मुखिया होते हैं, ऐसी पोजीशन में यदि सरकार किसी भी प्रकार की कोई नीति, कोई निर्णय ले रही है तो उन नीतियों को घोषणा करने की जिम्मेदारी भारत के प्रधानमंत्री की, अर्थात सरकार के मुखिया होने के नाते भारत के प्रधानमंत्री की होती हैं। इसके अलावा भारत के प्रधानमंत्री को कुछ अन्य शक्तियाँ और कार्य भी प्राप्त हैं, कुछ अन्य कार्य और शक्तियाँ प्राप्त हैं। जैसा कि हम पहले चर्चा कर चुके हैं इतनी सारी शक्तियों को, इसके अलावा जो अन्य शक्तियाँ यहाँ भारत के प्रधानमंत्री को प्राप्त हैं उन पर अब हम चर्चा कर लेते हैं। देखिए, भारत के प्रधानमंत्री नीति आयोग के अध्यक्ष होते हैं। साथ ही साथ नीति आयोग के अध्यक्ष होने के बाद वो राष्ट्रीय एकता परिषद, अंतर्राज्यीय परिषद, राष्ट्रीय जल संसाधन परिषद का भी हेड होता है। कहने का अर्थ यह है कि जो नीति आयोग है, जिस, जिसकी स्थापना योजना आयोग के स्थान पर की गई है, योजना आयोग को ख़त्म करके नीति आयोग की स्थापना की गई है, प्रधानमंत्री उस नीति आयोग के अध्यक्ष होते हैं, साथ ही साथ राष्ट्रीय एकता परिषद के अध्यक्ष होते हैं और अंतर्राज्यीय परिषद, राष्ट्रीय जल संसाधन परिषद के भी प्रधानमंत्री अध्यक्ष होते हैं। इन सभी आयोगों की, इन सभी परिषदों की अध्यक्षता भारत के प्रधानमंत्री करते हैं। इसके अलावा देखें, प्रधानमंत्री राष्ट्र की विदेश नीति को मूर्त रूप देने में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। कहने का अर्थ यह है कि भारत की विदेश नीति किस प्रकार की होगी, भारत की विदेश नीति किस प्रकार से कार्य करेगी, इस संदर्भ में प्रधानमंत्री के निर्णय, प्रधानमंत्री के द्वारा लिए गए निर्णय बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं और प्रधानमंत्री ही राष्ट्र की, देश की विदेश नीति को पूर्ण रूप से मूर्त रूप देने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। यानी जैसा उनके विचार हैं, जैसे उनकी सोच है, उस सोच के अनुसार ही विदेश नीति मूर्त रूप में आ पाती है। इसीलिए ये यहाँ अन्य शक्तियों में यह बात कही गई है कि प्रधानमंत्री देश की विदेश नीति को मूर्त रूप देने में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इसके अलावा अन्य शक्तियों में एक बहुत ही इम्पोर्टेंट शक्ति भारत के प्रधानमंत्री को प्राप्त है, वह क्या है कि प्रधानमंत्री आपातकाल के दौरान राजनीतिक स्तर पर आपदा प्रबंधन का प्रमुख है। यहाँ आपातकाल का अर्थ क्या है कि यदि आपातकाल की आपातकालीन कोई परिस्थिति परिस्थिति बनती है तो वो आपदा प्रबंधन के प्रमुख होते हैं। देखिए, जैसा कि अभी हम वर्तमान समय में कोविड नाइन्टीन की महामारी से जूझ रहे हैं, ये एक आपातकालीन स्थिति है जिसमें आपदा प्रबंधन से जितने भी निर्णय लिए जा रहे हैं उन सभी प्रकार की नीतियों को, उन सभी निर्णयों को, आपदा प्रबंधन से संबंधित निर्णयों को प्रधानमंत्री ही लीड कर रहे हैं। और यदि ऐसी कोई आपातकालीन परिस्थिति बनती है, ऐसी कोई परिस्थिति बनती है जो बहुत ही आपातकाल के हिसाब से इम्पोर्टेंट हो, तो ऐसी स्थिति में राजनीतिक स्तर पर जो भारत के प्रधानमंत्री होते हैं वो आपदा प्रबंधन के प्रमुख होते हैं।
तो यहाँ pradhanmantri ke karya और शक्तियों में ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि आपातकाल की परिस्थितियों में राजनीतिक स्तर पर, पूरे देश के राजनीतिक स्तर पर भारत के प्रधानमंत्री आपदा प्रबंधन के हेड होते हैं, वो अध्यक्ष की भूमिका निभाते हैं। इसके अलावा भारत के जो प्रधानमंत्री होते हैं वो देश के लीडर होते हैं, देश के नेता होते हैं और देश के नेता होने के नाते अब उनके पास कुछ जिम्मेदारियाँ हैं। वो क्या जिम्मेदारियाँ हैं? वो विभिन्न राज्यों के विभिन्न वर्गों के लोगों से मिलता है और उनकी समस्याओं के संबंध में ज्ञापन प्राप्त करता है। कहने का अर्थ यह है, क्योंकि भारत के प्रधानमंत्री विभिन्न, भारत के प्रधानमंत्री देश के नेता हैं, ऐसी पोजीशन में वो विभिन्न राज्यों के विभिन्न वर्गों के लोगों से मिलते हैं और उनकी समस्याओं के संबंध में ज्ञापन प्राप्त करते हैं कि हमारे देश के विभिन्न जो राज्य हैं उनके विभिन्न वर्गों के जो लोग हैं उन लोगों की क्या-क्या समस्याएँ हैं और उन समस्याओं का ज्ञापन प्राप्त करते हैं, उनकी समस्याओं को सुनते हैं। साथ ही साथ उन समस्याओं को सुनने के बाद वो इस प्रकार के निर्णय पर पहुँचते हैं कि उन समस्याओं का समाधान किस प्रकार से किया जाए। ये भारत के प्रधानमंत्री की कार्य एवं शक्तियाँ थीं जो अन्य शक्तियों के तौर पर देखी जाती हैं। इसके अलावा भारत के प्रधानमंत्री को अन्य शक्ति में यह शक्ति प्राप्त है कि भारत के प्रधानमंत्री केंद्र सरकार के प्रमुख प्रवक्ता हैं। देखें, भारत के प्रधानमंत्री सरकार के हेड होते हैं, सरकार के मुखिया होते हैं, साथ ही साथ सर, केंद्र सरकार के मुख्य प्रवक्ता होते हैं। अर्थात कहने का तात्पर्य यह है कि संघ की कार्यपालिका अर्थात केंद्र सरकार से संबंधित किसी भी प्रकार का कोई नीतिगत निर्णय यदि लिया गया है तो उसकी जानकारी देने की पूरी जिम्मेदारी भारत के प्रधानमंत्री की होती है और भारत के प्रधानमंत्री केंद्र सरकार के द्वारा लिए गए सभी निर्णयों को भारत के लोगों तक पहुंचाते हैं। यदि किसी भी प्रकार का कोई निर्णय ऐसा हुआ है जो सही ना रहा हो तो उसकी भी जिम्मेदारी भारत के प्रधानमंत्री की होती है कि वो ये जिम्मेदारी लें कि ये निर्णय लिया गया था या ये विभिन्न प्रकार की जो योजनाएँ चलाई गई उनमें से कोई योजना यदि किसी भी प्रकार से असफल होती है या कोई निर्णय असफल होता है तो वो इसकी जानकारी केंद्र सरकार के प्रमुख होने के नाते वो जनता को प्रदान करें। इसके अलावा भारत के प्रधानमंत्री को एक अन्य शक्ति और प्राप्त है कि वो सत्ताधारी दल के नेता होते हैं। प्रधानमंत्री जो सत्ताधारी दल है, जो रूलिंग पार्टी है, उस रूलिंग पार्टी के हेड होते हैं प्रधानमंत्री, और उस सत्ताधारी दल के नेता होने के नाते सत्ताधारी दल ने जिस भी प्रकार के निर्णय लिए हैं कार्य करने के लिए, उन सभी की जानकारी सभी लोगों को, भारत के सभी लोगों को, संसद को होनी चाहिए, ऐसा भारत के प्रधानमंत्री को कार्य प्राप्त है, उसको शक्तियाँ प्राप्त हैं। देखिए, इसके अलावा जिस प्रकार से भारत के राष्ट्रपति सेनाओं के मुखिया होते हैं, इसी प्रकार से भारत के प्रधानमंत्री सभी सेनाओं के राजनीतिक प्रमुख होते हैं। देखिए, भारत के राष्ट्रपति तीनों सेनाओं के अध्यक्ष होते हैं, लेकिन जो प्रधानमंत्री हैं वह सेनाओं के राजनीतिक प्रमुख होते हैं और सेनाओं को राजनीतिक स्तर पर क्या करना है, किस प्रकार से डील करना है, ये उनके राजनीतिक प्रमुख की जिम्मेदारी है कि वो उन्हें बताएं कि उन्हें किस प्रकार से आगे बढ़ना है। तो भारत के प्रधानमंत्री के कार्य और शक्तियों में ये अन्य शक्तियां भारत के प्रधानमंत्री को प्राप्त हैं। यदि मेरे द्वारा वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।